So welcome back to our channel INVESMATE Hindi. My name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का analysis in NIFTY and BANK NIFTY। सबसे पहले हम देखेंगे कि कल हमने NIFTY BANK NIFTY में आज के लिए क्या ट्रेड प्लान किया था और आज मार्केट ने कैसे परफॉर्म किया। सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे NIFTY का। तो NIFTY में कल का हमारा प्लानिंग क्या था, कल का हमारा प्लानिंग था कि अगर मार्केट जाता है 18,450 के ऊपर या 18,440 के ऊपर सस्टेन करता है, देन हम बाइंग के लिए देख सकते हैं, या अगर मार्केट 350 या 300 के नीचे जाता है देन हम Selling के लिए देख सकते हैं। तो मार्केट ओपन का हुआ, एग्जैक्ट इस लो के आसपास ओपन हुआ, यहाँ से थोड़ा बहुत बाइंग दिखाया। तो कई लोगों ने ओपनिंग ट्रेड किया होगा, बट उसके बाद मार्केट टोटल साइडवेज हो गया। तो बेटर जैसे मैंने आपको बताया था कि नो ट्रेड जोन आपको डिक्लेयर करना था, ये ऑलरेडी मार्केट ने नो ट्रेड जोन में सारा दिन ट्रेड किया, लास्ट की तरफ मार्केट ने Selling दिखाया। अब हम डिस्कस करेंगे कि कल के लिए क्या ट्रेड प्लान हो सकता था, और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आज आपने ट्रेड लिया कि नहीं NIFTY या BANK NIFTY में, कैसा आपका रिजल्ट निकला, प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, और कौन सा पैटर्न देख के ट्रेड किया। ठीक है, मुझे आप अच्छे से कमेंट में बताना। ओके, चलो अब हम देखेंगे सबसे पहले डेटा वाइज NIFTY में क्या चल रहा है। अगर हम डेटा वाइज देखें, ये मैंने नेक्स्ट एक्सपायरी का ऑप्शन खोला, that is twenty fourth of November. आज का देख के फायदा नहीं है और क्योंकि आज एक्सपायर हो चुका है। तो नेक्स्ट वीक का अगर एक्सपायरी देखें, यहाँ पे जो डेटा बिल्डअप हो रखा है that is total bearish trend है। ठीक है, यहाँ पे पूरा ट्रेंड हमें बियरिश बता रहा है। इनफैक्ट पुट के साइड में पूरा बेयरिश ट्रेंड बता रहा है, मतलब कहीं ना कहीं बड़े प्लेयर्स या प्रो प्लेयर्स आज बेयरिश होके गए लास्ट की तरफ, राइट। इसलिए हमने NIFTY में लास्ट की तरफ Selling भी देखा। तो कल का प्लान क्या होगा देखो, अब यहाँ पे ऑप्शन चेन से मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस इसलिए नहीं देख रहा क्योंकि फ्राइडे के लिए डेटा सुबह सुबह आता है, हम पहले से एक्यूरेट डेटा यहाँ से नहीं चेक कर सकते। फ्राइडे के लिए बस हम ट्रेंड चेक कर सकते हैं कि ट्रेंड क्या चल रहा है। हम सपोर्ट रेजिस्टेंस देख के फायदा नहीं होगा क्योंकि मेन बिल्डअप फ्राइडे को आएगा दस साढ़े दस के बजे के बाद। ओके, तो अब यहाँ पे प्लान क्या होगा, अब देखो मार्केट ने ऑलमोस्ट एक सपोर्ट के आसपास क्लोजिंग करने की कोशिश किया, राइट। अब तीन टाइप का ओपनिंग मार्केट में हो सकता है, या तो गैप अप या तो साइडवेज या तो गैप डाउन। तो अगर मार्केट में हमको कल Selling के लिए बैठना है, we need a gap up opening और साइडवेज ओपनिंग। क्या बोला, अगर कल हमें Selling के लिए बैठना है, अगर हमें कल Selling का अपॉर्चुनिटी देखना है, या तो मार्केट या हल्का गैप अप होना चाहिए या थोड़ा साइडवेज ओपन होना चाहिए। ठीक है, तो मैं पहले गैप अप का डिस्कस कर लेता हूँ। हम अगर हमने देखा कि मार्केट थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग हुआ, दैट इज अराउंड 18,350 लेवल। अगर मार्केट 18,350 लेवल के आसपास कहीं भी ओपन होता है और यहीं से कुछ रिजेक्शन कैंडल बनाता है, यहीं के आसपास से कोई रिजेक्शन कैंडल बनाता है, तो we can go for Sell trade. नीचे की तरफ आज का जो लो था दैट इज अराउंड 18,310, 18,310 के आसपास एक लो बनाया था मार्केट, तो वो हमारा सबसे पहला टारगेट होगा। अगर वो ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा इमीडिएटली होने वाला 18,280, 18,280 हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर फ्लो में, अगर फ्लो में 18,280 भी नीचे की दिखे ब्रेक करता है तो we can go for the further target. हमारे नीचे की तरफ और टारगेट क्या हो जाएगा, 18,250 एंड 18,200 लेवल। ओके, ये नीचे की तरफ टारगेट होगा। अगर 280 ब्रेक करता तभी ये सब टारगेट मिल सकता है। There is a some chances कि मार्केट शायद से यहाँ तक टारगेट देके फिर ऊपर चले जाए। तो आपको फर्दर प्राइस एक्शन चेक करना पड़ेगा कि प्राइस एक्शन Selling का बन रहा है या प्राइस एक्शन रिवर्सल का बन रहा है। अगर Selling का बनता है तो आप वेट कर सकते हैं, अगर रिवर्सल का बनता है तो हम यहाँ पे बाइंग के लिए बैठ सकते हैं या एग्जिट कर सकते हैं। ओके, चलो ये तो था गैप ओपनिंग के लिए। अगर हमने देखा कि मार्केट यहीं पे कहीं पे आसपास ओपन हुआ, बाइंग कब करना है? बाइंग फिलहाल अभी तो नहीं, क्योंकि लास्ट में Selling आया, बाइंग हमारा इस लेवल के ऊपर ही होने वाला है, ठीक है। और Selling के लिए बेस्ट होगा अगर मार्केट लो ब्रेक करता है, अगर मार्केट कोई 15 मिनट कैंडल आता है कि उसके नीचे लो ब्रेक कर देता है और साथ ही साथ 18,300 के नीचे क्लोजिंग देता है, तो हम एक Selling के लिए देख सकते हैं। इमीडिएट एक बीस रुपए का टारगेट मिल सकता है 18,280। और अगर फ्लो में 280 भी ब्रेक करता है तो जैसे इससे पहले हमने देखा 18,250 and 18,200 will be our further target in the downside direction. अच्छा, बाइंग के लिए कब बैठ सकते हैं? बाइंग के लिए तो जैसे बोला, इस ये जो ट्रेंड लाइन मैंने बनाया, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही कुछ बाइंग होगा, नहीं तो वहाँ पर बार बार सेलर अपना प्रेशर दिखाने वाला। अच्छा, गैप डाउन ओपन होता है तो आप क्या करेंगे? अच्छा, सबसे पहले हमें देखना है कि गैप डाउन कहाँ ओपन हो रहा है। If we see market in low के नीचे ओपन हो रहा है, दैट इज 18,280 के नीचे ओपन हो रहा है, तो सबसे बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी ये होने वाला है कि एग्जैक्ट इस लेवल के आसपास मार्केट थोड़ा रिजेक्शन दे। यहाँ पे कोई एक रेड कलर कैंडल आए, टाइप ऑफ कोई हम ये शूटिंग स्टार बन जाए या कोई बियरिश एनगल्फिंग कुछ बन जाए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ओपन हुआ, ऊपर गया, बियरिश एनगल्फिंग बना, फिर मार्केट नीचे फॉल करने की कोशिश कर रहा है, then again we can go for the sell trade, ठीक है। वहाँ पे वापस हम Selling के लिए बैठ सकते हैं, नीचे की तरफ टारगेट आपको बोल रखा है, राइट। तो ये हमारा प्लान था। मैं Selling के लिए ज़्यादा देख रहा हूँ, जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे रहेगा मैं ओनली Selling के लिए देखने वाला हूँ, दैट इज अराउंड 18,350 लेवल। जब तक मार्केट 18,350 के नीचे है I will be sell bias, मैं Selling के लिए बैठने वाला हूँ। अगर मार्केट 350 के ऊपर जाता है, मैं फिलहाल अगेन इस रेंज के अंदर कोई ट्रेड नहीं लूंगा, this will be my no trade zone. और अगर ये हाई ब्रेक होता है then only I will go for the buy trade, ठीक है। ये हाई कौन सा है? ये दैट इज अराउंड 18,410 लेवल, 18,410 के ऊपर बाइंग और इसके नीचे Selling, ओके, ठीक है। अब नेक्स्ट हम स्टडी करेंगे about BANK NIFTY। BANK NIFTY में जैसे कल आपने बताया था, that is in the upside direction हम 42,600 and down side direction 42,400। इस रेंज के अंदर कोई ट्रेड नहीं करेंगे, मैक्सिमम चांस के मार्केट साइडवेज ही रह सकता है। वही हुआ, मार्केट पूरा साइडवेज रह गया, ना लो ब्रेक किया ना हाई ब्रेक किया, तो हिसाब से यहाँ पे कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी नहीं था। मगर कुछ अगर एडवांस स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पे बुलिश एनगल्फिंग देख के 42,400 के आसपास कुछ बाई किया, तो वो यहाँ पे शायद से कुछ प्रॉफिट कर सकते थे। मैक्सिमम चांस प्रॉफिट नहीं कर पाते, क्योंकि जिस हिसाब से मार्केट ऊपर गया है 90% चांस स्टॉप लॉस आपका सबसे पहले हिट होगा। मार्केट मूव करे ना करे, आपका ऑप्शन जो होगा वो मूव ही नहीं करेगा, ठीक है। तो ये चांसेस था। तो आज सेलर एक्सपायरी था, आज कोई बायर एक्सपायरी था नहीं। Buyer expiry in the sense market ने आज कोई मोमेंटम नहीं दिया, जस्ट साइडवेज रह गया। ओके, कल के लिए क्या ट्रेड प्लान होगा देखो। अब यहाँ भी, यहाँ भी मार्केट ने लास्ट में सेलिंग दिखाया, तो सबसे पहले इसका डेटा चेक करेंगे फॉर नेक्स्ट एक्सपायरी। ये है हमारा BANK NIFTY फॉर सेवेंटीन नवंबर से ट्वेंटी फोर नवंबर कर देता हूँ। BANK NIFTY फॉर 24 नवंबर, यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं, थोड़ा बहुत बेरिशनेस भी दिख रहा है, थोड़ा बहुत बुलिशनेस भी दिख रहा है, मतलब कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पे मिक्स है, कोई परफेक्ट प्लानिंग नहीं कर पा रहा BANK NIFTY में। तो हमें यहाँ पे जस्ट वेट एंड वॉच करना है। हम कब ट्रेड लेंगे, देखो बहुत अच्छा लेवल यहाँ पे बन गया। अगर हम ट्रेंड लाइन फॉलो करते हैं, मार्केट एकदम ट्रेंड लाइन के आसपास क्लोज दिया, तो कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा 42,400 लेवल। ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर हमने देखा मार्केट गैप ओपनिंग होता है, देखो तीन टाइप का ओपनिंग, सबसे पहले गैप ओपनिंग डिस्कस कर लेता हूँ। अगर हमने देखा मार्केट गैप ओपनिंग होता है और यहीं से मार्केट फॉलिंग शुरू कर देता है, गैप ओपनिंग हुआ, मार्केट ने फॉलिंग शुरू किया, हम छोटे से टारगेट के लिए बैठ सकते हैं। ऊपर का एसएल बटा के 40 जो मार्केट वो, वो जो हाई बनाने वाला है उसका एसएल बटा के नीचे के लिए बैठ सकते हैं। नीचे की तरफ टारगेट होगा 42,500 एंड 42,400। तो ये हमारा टारगेट हो सकता है अगर यहाँ से सेलिंग आया तो, राइट। ओके, अब ये तो था गैप ओपनिंग। अगर मार्केट साइडवेज ओपन होता है तब क्या करेंगे, तो बहुत अच्छी तरह ऑब्जर्व करना कि अगर मार्केट यहीं कहीं ओपन होता है 42,400, 450 के आसपास ओपन होता है, वेट एंड वॉच करेंगे। अगर 400 के नीचे कोई 15 मिनट कैंडल क्लोज देता है, यहाँ पे या तो यहाँ पे इस कैंडल का कोई कंटिन्यूशन पैटर्न बनता है, then only we can go for the sell trade. तभी हम सेलिंग के लिए बैठेंगे। 42,300 will be our target. Next target होगा 42,200 and 42,150। This will be a further target for the downside direction. मगर अगर हमने देखा कि मार्केट ना ज़्यादा ऊपर जा पा रहा, तो फिलहाल मैं यहाँ पे बाइंग का अपॉर्चुनिटी नहीं देखने वाला। यहाँ पे बाइंग का एक सिनेरियो हो सकता है, चलो वो डिस्कस कर देता हूँ। एक सिनेरियो हो सकता है अगर मार्केट ने सबसे पहले ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे कोई डबल बॉटम बन, पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है, then only we can go for the buy trade. तभी यहाँ पे बाइंग का कोई सिनेरियो देखेंगे। इमीडिएट टारगेट होने वाला 42,600। अगर ये टारगेट अचीव होता है 80 टू 90% या 70 टू 75% आप अपना प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर सकते हैं। बाकी अगर आपको ट्रेलिंग करना है, अगर मार्केट 42,600 को अच्छी तरह अपसाइड ब्रेक करता है, देन ओनली हम ट्रेल करके आगे फर्दर टारगेट के लिए बैठेंगे। अपसाइड का टारगेट क्या होगा, 42,800, 42,800 will be upside target. 700 तो होगा ही, 42,700 टारगेट होगा, उसके बाद 42,800 हमारा फर्दर टारगेट होगा।
राइट। अच्छा, अगर कल हमने देखा कि मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तब क्या करेंगे? इमीडिएटली अगर मार्केट ओपन होता है 42,300 के आसपास, अगर मार्केट यहाँ कहीं ओपन हुआ, थोड़ा ट्रेड अवॉइड करना, क्योंकि यहाँ पे मार्केट थोड़ा इनडिसीजन मोड में रहने वाला है। क्योंकि अगर Selling आना है, Selling आने के लिए इसको अगेन 400 के आसपास आना पड़ेगा। अगर यहाँ से Selling अपॉर्चुनिटी आता है तो थोड़ा सा एक छोटा सा अपॉर्चुनिटी ले सकते हो कम क्वांटिटी लेके, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ ओपन हुआ, बाइंग दिखाया, 42,400 में कोई Selling का पैटर्न आया, तब यहाँ पे Sell कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपका इमीडिएट टारगेट होगा 42,300, 42,200 एंड 42,150 आप फर्दर टारगेट नीचे की तरफ हो सकता है। मगर अगर ऐसा कुछ ना हो, अगर मार्केट ने खुलते ही Sell दे दिया, थोड़ा अवॉइड करना ट्रेडिंग, क्योंकि एक तो गैप डाउन ओपन हो रहा है, एक सपोर्ट के आसपास ओपन हो रहा है, यहाँ से Selling थोड़ा डाउटफुल हो सकता है, ठीक है। सेलर ऐसे ही बीच में नहीं घुस जाएंगे, उनको अपना स्टॉप लॉस से बचाना होता है। तो अचानक से यहाँ पे Selling आए तो अवॉइड करना। मगर अगर ऐसा कुछ पैटर्न बना कि मार्केट नीचे आया, सेम जो हाई बना है वहीं से रिजेक्ट ले रहा है, डबल टॉप बना रहा है, देन अगर नेकलाइन ब्रेक होता है then we can go for the sell trade. तब यहाँ पे कोई Selling अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। नीचे की तरफ तब बड़ा टारगेट आएगा, दैट इज अराउंड 42,000 फाइनल एक टारगेट हो सकता है अगर ये पैटर्न बना के गिरता है तो, नहीं तो मैक्सिमम टारगेट 42,150 के आसपास होने वाला है। ओके, आई होप प्लानिंग सबको समझ आया। अगर आपको प्लानिंग समझ आता है तो मुझे जरूर बताना कमेंट में। Okay, last but not the least, हमारा जो Telegram channel that is INVESMATE Traders, जरूर इसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि लाइव मार्केट में यहाँ पे हम अपडेट देते रहते हैं कि आपको कब किस टाइप का ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी देखना है, कहाँ पे मार्केट में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, और फर्दर जो भी अपडेट होता है हम यहाँ पे देते रहते हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you everyone.